एलो फ्रेंड जैसा कि आप देख रहे हो यह मेरा एक क्राइसेंथमम्स का प्लांट है जिसको गुल्दाओदी का प्लांट भी बोलते हैं तो फ्रेंड आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप इस प्लांट को नेक्स्ट येर के लिए कैसे सेव करके रखें तो फ्रेंड जैसा कि यह मेरा गुल्दाओदी का प्लांट है फुल अच्छी ग्रोथ पे है और इसमें ब्लूमिंग भी बढ़ियां है फुल फ्लावर और बड्स से लदा हुआ है तो जैसा कि आप देख रहे हो इसमें यह बड्स वगरा भी है और यह मेरे फ्लावर्स हैं जो एक बंच में है अब मैं बात करूंगा कि इसको नेक्स्ट इयर के लिए कैसे सेव करें तो फ्रेंट के अपने रूट के पास से देखा होगा कि इसमे सखर्स निकलते हैं तो फ्रेंट जो यह सकर्स होते हैं यही हमारे next year के plant होते हैं जिनको save करके हम अपने next year के लिए समाल के रखते हैं जो की root से और plant की base area से निकलते हैं तो friend अब हम बताएंगे इसको कैसे save करें तो जैसा कि यह देख रहे हो आप friend यह हमारे suckers है तो friend अब हम इनको बताएंगे कि आप इसको कैसे save करें और कैसे store करे झाल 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 झाल